नमस्कार YouTube channel ANUNIVERSE 22 में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे LEFTWARD WELDING TECHNIQUE के बारे में। इस टेक्निक को FORWARD WELDING और FORE HAND WELDING के नाम से भी जाना जाता है। और इस वेल्डिंग में ब्लो पाइप या वेल्डिंग टॉर्च को राइट हैंड में, वेल्डिंग रोड और फिलर रोड को लेफ्ट हैंड में पकड़ते हैं। और इस टेक्निक में वेल्डिंग जॉब के राइट हैंड एज से शुरू होकर लेफ्ट हैंड की ओर बढ़ते हैं। और जो ब्लो पाइप या वेल्डिंग टॉर्च होती है उसे वेल्ड बीड के आगे और फिलर रोड को वेल्ड बीड के पीछे रखे रखा जाता है। और जैसा इस डायग्राम में हम देख पा रहे हैं, यहाँ पर जो ब्लो पाइप की जो टिप है वह वर्क पीस के साथ 60 से 70 डिग्री का एंगल बनाती है, जबकि फिलर रोड या वेल्डिंग रोड वर्क पीस के साथ 30 से 40 डिग्री का एंगल बनाती है। और ब्लो पाइप को ज्वाइंट की चौड़ाई के अनुसार एक सिरे से दूसरे सिरे तक दिखाए गए तरीके के अनुसार घुमाना चाहिए और वेल्डिंग रोड या फिलर रोड फ्लेम की ओर केवल आगे पीछे ही करनी चाहिए। और इस टेक्निक में फिलर रोड को अधिक तथा बेस मेटल को कम हीट पहुंचती है और इसीलिए इस टेक्निक का प्रयोग पतली चादरों की गैस वेल्डिंग के लिए किया जाता है। अधिक थिकनेस वाली जॉब के लिए इस टेक्निक में फिलर रोड की कंजप्शन ज़्यादा होती है और जिससे यह प्रोसेस महंगी एक्सपेंसिव पड़ जाती है। इसीलिए इसका प्रयोग 5 मिलीमीटर तक थिकनेस की सीटों की वेल्डिंग के लिए अधिक किया जाता है। और जब फ्लेम का प्रयोग वेल्डिंग रोड को पिघलाने के लिए करते हैं तो मोल्टन पूल का जो तापमान है, टेम्परेचर, वह घट जाता है और इस प्रकार यह एक गुड फ्यूजन यहाँ पर नहीं मिलता। अब बात करते हैं LEFTWARD WELDING TECHNIQUE में ज्वाइंट को लगाने के लिए एज किस तरह से तैयार किए जाते हैं। तो उदाहरण के तौर पर हम लेंगे बट ज्वाइंट को लगाने के लिए जॉब की जो थिकनेस है उसके अनुसार क्या-क्या आप एहतियात बरत सकते हैं। तो सबसे पहले डायग्राम 1 और 2 को देख लेते हैं। जो पहले diagram flange butt without gap और दूसरा फ्लैंज बट विद गैप हमें नज़र आ रहा है। और यहाँ पर 1.5 मिलीमीटर थिकनेस की जो प्लेट हैं उनके किनारों को एंगल पर मोड़कर फ्लैंज तैयार किया जाता है। और ऐसा ही जब 1.5 से 2 मिलीमीटर है, जब फ्लैंज गैप जो फ्लैंज बट है विद गैप है, तब भी उनको एंगल पर उनको मोड़कर एज को तैयार किया जाता है। और जो तीसरे नंबर का डायग्राम है जो स्क्वायर बट विद गैप, मतलब कि इसमें जब प्लेट की जो थिकनेस है 2 मिलीमीटर से 3 मिलीमीटर होती है तो उनके एजिस को सीधा रखा जाता है और उनके बीच के गैप को 1.5 मिलीमीटर रखा जाता है। और चौथे नंबर पर जो फिगर हमें नज़र आ रहा है वो सिंगल we but with gap. जब तीन से पाँच मिलीमीटर थिकनेस की प्लेटों के किनारों को तैयार करना हो और एक तरफ वी बनाई जाती है जिसका एंगल 80 डिग्री रखा जाता है और गैप 1.5 से 2 मिलीमीटर रखा जाता है। लेकिन जब थिकनेस, जॉब की थिकनेस 5 मिलीमीटर से अधिक हो तो उस कंडीशन में LEFTWARD WELDING का प्रयोग नहीं किया जाता, तो उसके लिए RIGHTWARD WELDING का प्रयोग किया जाता है। और जो LEFTWARD TECHNIQUE है वही 5 मिलीमीटर थिकनेस तक की माइल्ड स्टील की प्लेटों के लिए किया जाता है और इस टेक्निक के द्वारा फेरस व नॉन फेरस मेटल की वेल्डिंग की जा सकती है। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और ANUNIVERSE22 को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।